Gateway LitFest की शुक्रवार से मुंबई में शुरुआत हो गई है। NCPA में शुरू हुए लिटफेस्ट का ये छठा एडिशन है। इस लिटफेस्ट में जी नेटवर्क भी पार्टनर है। इस साल के लिटफेस्ट की थीम इंडियन लिटरेचर 2025 है। इसका मकसद क्षेत्रीय भाषाओं को मंच देना होता है। इस लिटफेस्ट में 17 क्षेत्रीय भाषाओं के 50 से ज्यादा लेखक हिस्सा ले रहे हैं। इनमें कश्मीरी, कोंकणी, उर्दू और असमी भाषा शामिल है। आज Urmila Pawar को Zee Gateway LitFest lifetime achievement award से सम्मानित किया गया।
Now, this festival is very unique because this literature festival is about Indian literature. Indian literature written in several languages all over the country. Sometimes it may be literatures which have a great tradition of writing, etc. Sometimes it is even only spoken language, sometimes. So it makes no difference.
Literature festival में क्या होता है कि there is exchange of mind, exchange of ideas. हम एक दूसरे को देखते हैं, बात करते हैं, पेपर प्रेजेंट करते हैं, न्यू आइडियाज़ रखते हैं। वो इससे हम भी इंस्पायर होते हैं और जो यंगर जनरेशन है वो भी इंस्पायर होते हैं।
स्टाइल और रफ्तार की दीवानों के लिए JLR ने भारत में popular SUV Land Rover Discovery Sports का फेसलिफ्ट मॉडल लॉन्च किया है। कंपनी ने लैंड रोवर डिस्कवरी स्पोर्ट्स के बेस वेरिएंट स्पोर्ट्स S की एक्स शोरूम कीमत 57,06,000 रुपए रखी है, जबकि इसके top variant R dynamic SE की एक्स शोरूम कीमत 60,89,000 रुपए रखी है। शानदार लुक्स और फीचर्स से लैस नई डिस्कवरी स्पोर्ट में BS6 diesel engine दिया गया है। लॉन्च के साथ ही इसकी बुकिंग भी शुरू हो गई है। कार की खासियत बता रहे हैं हमारे संवाददाता Akshay Ghuge।
Land Rover Discovery Sports के नए एडिशन 2020 फेसलिफ्ट अवतार को भारतीय बाजार में लॉन्च कर दिया है। इसके पुराने वर्जन के मुकाबले इस कार में कंपनी ने कुछ नए कॉस्मेटिक चेंजेस किए हैं। लुक्स की बात करें तो सामने से देखें तो इस कार में नए डिज़ाइन का ग्रिल दिया है। साथ ही इसके हेडलैम्प्स की ओर अगर नज़र डालें तो पुरानी कार के मुकाबले इस SUV में कंपनी ने नए डिज़ाइन के DRLs और LED headlamp दिया है। साथ ही नीचे की ओर अगर देखें तो इस कार में कंपनी ने लोअर बम्पर को भी काफ़ी हद तक नया डिज़ाइन दिया है। वहीं यहाँ पर अगर आप देखें तो काफ़ी स्लिक डिज़ाइन के आपको फॉग लैम्प मिलते हैं। इसके एयर फेंडर्स को भी काफ़ी शार्प कट लुक दिया है। सो ओवरऑल लुक्स के मामले में सामने से ये SUV काफ़ी ज़्यादा बोल्ड, मस्कुलर और अट्रैक्टिव दिखती है। वहीं साइड प्रोफाइल की बात करें तो इस कार में आपको 18 इंच के अलॉय व्हील्स मिलते हैं जो ऑफ रोडिंग के मामले में भी काफ़ी अच्छे हैं। वहीं पीछे से हम देखें तो यहाँ पर आपको ऊपर की एक शार्क फिन एंटीना मिलता है। इसमें एक स्पेशलिटी है कि इस एंटीना में आपको एक रेयर व्यू कैमरा भी मिलता है। साथ ही यहाँ पर हम देखें तो यहाँ पर भी डिस्कवरी की बैजिंग दी गई है। इसके पीछे नए डिज़ाइन के LED tail lamps दिए हैं जो डिज़ाइन एंड लुक्स के मामले में काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है। वहीं इसके लोअर बम्पर को भी काफ़ी नया लुक दिया है। सो ओवरऑल लुक्स के मामले में एक SUV काफ़ी ज़्यादा बोल्ड एंड अट्रैक्टिव दिखती है। चलिए अब देखते हैं अंदर से कंपनी ने इस नई SUV में क्या कुछ बदला है।
वहीं अंदर से हम देखें तो काफ़ी ज़्यादा सिंपल लुक आपको इस एसयूवी में मिलता है, बट लग्जरी के मामले में ये काफ़ी ज़्यादा क्लासी लुक भी आपको प्रोवाइड करता है। ऊपर की ओर अगर हम नज़र डालें तो आपको काफ़ी बड़ा पैनोरामिक सनरूफ मिलता है। वहीं सामने की ओर अगर हम देखें तो यहाँ पर इसके डैशबोर्ड पर ब्लैक ट्रीटमेंट दी गई है, साथ ही यहाँ पर आपको वुडन ट्रीटमेंट भी दिखाई देती है, जो लुक्स के मामले में इस एसयूवी को काफ़ी ज़्यादा आकर्षक बनाती है। इस एसयूवी में आपको मल्टी फंक्शन स्टीयरिंग व्हील मिलता है। खास बात यह है कि इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को पूरी तरीके से कंपनी ने डिजिटल दिया है। वहीं इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात करें तो इस एसयूवी में आपको 10.2 इंच का डिजिटल इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है। इस एसयूवी में 2 लीटर का नया BS6 Ingenium engine दिया गया है। ये इंजन पेट्रोल और डीजल दो वेरिएंट के साथ आता है। इसमें दिया गया पेट्रोल इंजन 249 bhp की पावर और 360 Nm का टॉर्क जनरेट करता है। वहीं इसमें दिया गया डीजल इंजन 180 bhp की पावर और 430 Nm का पीक टॉर्क जनरेट करता है। तो ऑफ रोडिंग एक्सपीरियंस के साथ दमदार लुक्स और लग्जूरियस फील के साथ कंपनी ने इस एसयूवी की शुरुआती एक शोरूम कीमत 57.06 लाख रुपीज रखी है। और कॉम्पिटिशन का देखें तो ये एसयूवी मार्केट में मौजूद BMW X3, Audi Q5 और Mercedes Benz GLE को कड़ी टक्कर देती है। कैमरा पर्सन किरण के साथ अक्षय घुगे, जी मीडिया, मुंबई।